जिला करनाल के लघु सचिवालय में चकबंदी मामले को लेकर शनिवार को 5 गांव के ग्रामीण पहुंचे। बता दें कि ये गांव घरौंडा हलके के अंतर्गत आते हैं। आज किसान चकबंदी मामले को लेकर ज्ञापन देने के लिए यहां पहुंचे थे। हम आपको बता दें कि इस दौरान किसानों ने कुछ भू माफिया एवं अधिकारियों की मिली भगत से रिकॉर्ड के साथ छेड़खानी किए जाने का भी आरोप लगाया है। किसानों ने जिला उपायुक्त से अनुरोध किया कि इस कार्य को तुरंत रुकवाया जाए, जिस पर संज्ञान लेते हुए जिला उपायुक्त ने उचित कार्रवाई करने का आश्वासन दिया है। चकबंदी पीड़ित किसानों ने कहा कि ये मामला मुख्यमंत्री के संज्ञान में भी है, इसके बावजूद भी जमाबंदी एवं ऑनलाइन रिकॉर्ड से छेड़छाड़ की बात सामने आ रही है, जिस कारण सभी किसानों में रोष व्याप्त है। उन्होंने कहा कि भरतपुर, अमृतपुर, लालूपुरा, कोलूराम, रायपुरा में जो ऑनलाइन चकबंदी व जमाबंदी की जा रही है उस पर रोक लगाई जाए, जिसके चलते आज जिला उपायुक्त को ज्ञापन दिया गया है। यहां हम आपको बता दें कि ये मामला काफी दिनों से लंबित है और पांचों गांव के किसान बार बार जिला उपायुक्त से गुहार लगा चुके हैं। उसके बावजूद भी रिकॉर्ड से छेड़खानी करना अधिकारियों की मंशा पर सवालिया निशान लगा रहा है।
किस लिए आए थे डीसी से मिलने?
आज मामला ये था, चकबंदी पीड़ित 5 गांव कालरा, मराईपुरा, भरतपुर, लालूपुरा और अमृतपुर कला के ये सैकड़ों किसान डीसी को 5 गांव की चकबंदी मामले में ज्ञापन देने आए थे। इससे पहले कल रात हमारी गांव भरतपुर में एक महापंचायत हुई थी, जिसमें तमाम महिलाएं, बच्चे, बुजुर्गों ने भी भाग लिया भारी संख्या में। और सीएम साहब से मिलने का हमारा प्रोग्राम था। कल सीएम साहब गाँव कैमला में आने लग रहे थे, उसको लेकर हमारी पंचायत थी। तो सीआईडी या किसी ने सूचना ऐसी मिल गई भाई सीएम साहब तक किसान मिलेंगे। हमारे को मैसेज गया भाई डी साहब ना बुलाया, डी साहब के साथ आपकी 11 बजे मीटिंग है 9 तारीख को। तो हम डी साहब को मिलने के लिए आए थे, ज्ञापन देने के लिए आए थे। हमारा जो 5 गाँव के चकबंदी का मैटर चलो हुआ, सबसे मुख्य बात यह रखी हमने डी साहब के सामने और हमारी मांग भी थी भाई रिकॉर्ड के साथ आज भी छेड़खानी होने लग रही, रिकॉर्ड ऑनलाइन होने लग रहा, जमाबंदी इंतकाल चढ़ने लग रहे। हमारी मांग ये रखी डीसी साहब के सामने, सीएम साहब के सामने भी रखेंगे, इस पर तुरंत रोक लगाई जाए। दूसरे हमने मांग रखी भाई हमारा मामला डीआरओ करनाल की कोर्ट में और घरौंडा तहसीलदार की कोर्ट में चला हुआ है, जब तक हमारा फैसला नहीं होता तब तक पूरे मामले पर रोक लगाई जाए। तीसरी मांग रखी हमने भाई हमारी जो खरीद है बुजुर्गों की 1938-39 की, उस खरीदी जमीन को पूरा किया जाए। तो डी साहब ने पूरा आश्वासन दिया और तुरंत प्रभाव से जो रजिस्ट्री इंतकाल जमाबंदी बनने लग रहे ऑनलाइन रिकॉर्ड उस पर रोक लगाई दी। और डीआरओ करनाल और तहसीलदार को भी बात करेंगे, जल्दी फैसला होगा, इस पर बढ़िया सुनवाई होगी। 2 महीने का टाइम डी साहब ने।
कल सीएम से मिलेंगे? कल आप सीएम से मिलेंगे?
अब जरूरत नहीं है सीएम साहब तो हम दूर नहीं है, सरकार के साथ है, डी साहब के साथ है, विधायक रविंद्र कल्याण के साथ है। अब कोई जरूरत नहीं सीएम साहब से मिलने की, लेकिन हम सीएम साहब का अगर प्रोग्राम होता तो चकबंदी पीड़ित किसान वहां पहुंचेंगे।
तो प्रदीप जी, जो अधिकारियों के खिलाफ भी मामले कहीं दर्ज हुए हैं, उसके बाद भी छेड़छाड़ की जा रही है रिकॉर्ड से।
ये बड़े ताज्जुब की बात है भाई, 11 आदमियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ, 3 उसमें सरकारी अधिकारी है, दलबीर रेशियो, रामपाल करमचंद और जो अमृतपुर कला खुर्द और कैरवाड़ी के भू माफिया, उनके खिलाफ विजिलेंस चौकसी ब्यूरो करनाल ने मुकदमा दर्ज किया था। जो आजकल विजिलेंस चौकसी ब्यूरो वही वही लूट रही है। एक पटवारी अभी पकड़ा था, उसका नहीं पता रिश्वत लेते कहाँ गया। तो उसके बावजूद भी कुछ यहाँ रिश्वतखोर गुंगे बहरे अधिकारी बैठे हैं करनाल में, सीएम सिटी को बदनाम कर रहे हैं और पूरे रिकॉर्ड को अपने कब्जे में कर रखा। डी साहब ने आदेश कर दिया, पूरा रिकॉर्ड डी साहब के सामने हो गया, इस पर तुरंत रोक लगा दी।
तो ये मामला सारा जो घरौंडा के विधायक है हरविंदर कल्याण, उनके संज्ञान में है मामला?
जी बिल्कुल सीएम साहब के संज्ञान में है, OSD Bhupeshwar Dayal के संज्ञान में, अरविंदर कल्याण जी के संज्ञान में है, हमारे से दूर हम उनके साथ हैं, वो इस मामले में पूरी नजर रखे हुए हैं। और नहीं तो पता नहीं भाई कार्रवाई क्यों नहीं होती।
तो फिर भी।
अब ये पटवारी के बाद उठवाई, उसका नहीं पता कहाँ गया। विजिलेंस ने मुकदमे दर्ज करे 20 आदमियों के, जो जिन्होंने रिकॉर्ड में कटिंग, ओवर राइटिंग, भ्रष्टाचार, फ्रॉड कराया, नाम आ गए, जमीन खुल गई, किसी ने कितनी कटिंग करी। लेकिन कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ, किसान समझते दबाव है, भ्रष्ट अधिकारियों पर दबाव है, तो दबाव के कारण ही ऐसा है गुपचुप तरीके का काम चल रहा। लेकिन चकबंदी पीड़ित 5 गांव के सैकड़ों किसानों का अल्टीमेटम है, ऐसा गलत काम सीएम सिटी करनाल में होने नहीं देंगे।
आज आप किन से मिलने आए हो आज आप?
आज हम डीसी करनाल से मिलने के लिए आए थे, हमने ज्ञापन दिया, डी साहब ने 2 महीने का हमारे को टाइम दिया, हम आश्वस्त है, पूरा आश्वासन डी साहब ने दिया, हम उनके साथ हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.